current affairs में बहुत से लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। स्टूडेंट्स हमेशा मतलब क्लैरिफाई नहीं कर पाते हैं अच्छे से और current affairs को समझ नहीं पाते हैं। तो आज हम current affairs को और मोस्टली sportscurrentaffairs का ये हमारा टॉपिक है आज का, तो उसको हम शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बता देता हूँ दोस्तों, मेरा नाम है मोनू मधुकर और रूट टू Physical Education में आपका फिर से स्वागत है। तो प्लेलिस्ट आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पर एडमिशन इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं, बहुत सारी वीडियो अवेलेबल है, आप चेक कर सकते हैं अपने हिसाब से, और प्रिपरेशन के लिए और बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले मैं बता देता हूँ, अगर आपको और वेरियस प्लेटफॉर्म पे सोशल मीडिया से जुड़ना है मुझसे तो आप मोनू मधुकर सर्च करिए फेसबुक पे, चाहे आप इंस्टाग्राम पे हो, चाहे आप यूट्यूब पे, या फिर आप मुझसे टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं और टेलीग्राम पर वहाँ पर इसकी pdf अवेलेबल हो जाएगी। सो, सबसे पहली जो current affairs है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आती है आपकी कोई से भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप, चाहे आप बीपीएड के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है। तो साई ने मतलब स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, उसने अभी थर्टी थाउजेंड ईच मतलब कि तीस हज़ार रुपये एक प्लेयर को दिए जाएँगे और उसमें से प्लेयर कितने हैं, two thousand seven hundred and forty nine player हैं जो आपकी खेलो इंडिया स्कीम के अंडर उनको इतने पैसे दिए जाएँगे। और खेलो इंडिया एथलीट्स को ये पैसे दिए जाएँगे और मतलब दिए जाएँगे नहीं, ये अभी डिपॉजिट कर दिए गए हैं इतने खिलाड़ियों के। और ये अनाउंसमेंट करी है आपके sports and youth affairs, sports मतलब स्पोर्ट्स मिनिस्टर आपके, आप सभी को पता होना चाहिए कि स्पोर्ट्स मिनिस्टर आपके किरण रिजिजू हैं। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं दोस्तों, ये अरुणाचल प्रदेश से आपके बिलोंग करते हैं। अरुणाचल प्रदेश कहाँ है आपका, जैसे नॉर्थ ईस्ट स्टेट में ये पड़ता है, ठीक है। तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना। और ये थर्टी फाइव स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज़ को मिलाकर ये टोटल ट्वेंटी वन स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स में आपके ये स्कॉलरशिप दी गई है। इसमें से अगर महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र के तीन सौ छियासी खिलाड़ी और हरियाणा के तीन सौ इक्यासी खिलाड़ी और ये दिल्ली और पंजाब के आप देख सकते हैं। तो हरियाणा आपका सेकंड नंबर पे है और महाराष्ट्र फर्स्ट नंबर पे है यहाँ पर, ठीक है। और ये O P A, O P A क्या होता है दोस्तों, आउट ऑफ पॉकेट अलाउंस, ये आपका वन पॉइंट टू ज़ीरो मतलब एक लाख बीस हज़ार रुपये अलॉटेड किए जाएँगे एनुअली एक साल के लिए। और इसमें क्या होगा, जो खेलो इंडिया की स्कॉलरशिप के अंडर में जो आएँगे उनको सभी को ये टोटल मिला के छः लाख अट्ठाईस हज़ार मतलब आपके ईच खिलाड़ी को दिए जाएँगे जो भी मतलब खेलो इंडिया स्कीम में सेलेक्ट होंगे। अभी recently Khelo India youth games कहाँ हुए थे और Khelo India university games first edition Orissa में हुआ था। आप सभी को ये चीज़ें पता होनी चाहिए।
और नेक्स्ट हमारी जो current affairs है वो ये है कि जो फीफा है फुटबॉल की under 19 women's world cup India में ऑर्गेनाइज होएगा और ये 2021 में फरवरी में। तो इसकी डेट है आपकी 17 फरवरी से 7 मार्च तक। अभी ये मुझे नहीं लगता इतने में हो पाएगा। और इसकी 5 होस्टेड सिटीज़ आपकी कौन सी कौन सी हैं? नवी मुंबई, गुवाहाटी, अहमदाबाद, कोलकाता और भुवनेश्वर। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना। और फीफा अंडर 17 मेंस का गुवाहाटी में भी ऑर्गेनाइज हुआ था, तो इस चीज़ को। नेक्स्ट, पीवी सिंधु, आप सभी को पता है बैडमिंटन की बहुत ही बेहतरीन खिलाड़ी हैं, ओलंपिक में मेडलिस्ट, सिल्वर मेडलिस्ट हैं और वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी हैं, रैंक नंबर 1 भी रह चुकी हैं पीवी। तो इनके बारे में न्यूज़ आ रही है कि PV Sindhu named I am badminton awareness और कैंपेन की इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। और ये जो, अ, बी डब्ल्यू एफ आपकी badminton world federation name Indian shuttler, shuttler किसको बोलते हैं? जो बैडमिंटन खिलाड़ी होता है उसको शटलर, शटलर बोलते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। PV Sindhu as one of the ambassador of its I am badminton awareness campaign की इन्हें बनाया गया है। तो ये बहुत ही, ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है, I am badminton awareness campaign का जो ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है, तो ये इंडिया के लिए बहुत ही शान की बात है। नेक्स्ट जो हमारी current affairs है वो ये है कि इंडिया टू होस्ट 2020 मतलब 2020 आपका जो एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप है इसको होस्ट करेगा इंडिया। तो बी एफ आई जिसकी फुल फॉर्म है boxing federation of India has announce that India will be host 2020 Asian boxing championship. तो 2020 के जो एशियन, अ, बॉक्सिंग चैंपियनशिप है वो आपका होस्ट करेगा। और इसके साथ में ये कहा जा रहा है कि the announcement was made by national federation president Ajay Singh. तो आप सभी को अजय सिंह के बारे में मालूम चल गया होगा कि ये नेशनल फेडरेशन के प्रेसिडेंट हैं। उसी के साथ में बी एफ आई के प्रेसिडेंट कौन है आप मुझे बताना। नेक्स्ट ये कह रहे हैं कि इंडिया ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज्ड, ये ऑलरेडी इंडिया में ऑर्गेनाइज हो चुका है 1980 में। वो कहाँ हुआ था? मुंबई, ठीक है। और ये मेंस का हुआ था और वुमेंस का 2003 में हिसार में, और हिसार हरियाणा में है, आप सभी को पता होगा। और वुमेंस का यहाँ पर हि-, हरियाणा में हुआ था। और जो फर्स्ट आपका इवेंट कब हुआ था? ये फर्स्ट इवेंट आपका हुआ था, मतलब फर्स्ट एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप आपका हुआ था बैंकॉक में, और ये थाईलैंड में है, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा नोट डाउन कर लेना।
नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब एक current affairs है कि आईओसी जो कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है, उसमें क्या कह रहे हैं? देखिए, एक आईओसी होता है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, ये एक इंटरनेशनल लेवल की बॉडी है, और एक आईओए है मतलब इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन। तो ये आपकी इंडिया की है जो कि आपके इंडियन प्लेयर्स को ओलंपिक में भेजती है और उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो आईओसी अनाउंस, तो आईओसी ने क्या करा है कि आईओसी ने नई डेडलाइन आपकी सेट करी है क्वालिफिकेशन पीरियड के लिए टोक्यो 2020। ठीक है, आप सभी को पता होगा कि ओलंपिक खिलाड़ी जितने भी होते हैं सबको क्वालिफाई करना होता है, और ऐसे ही सेम 2020 के लिए ये एक क्वालिफिकेशन डेडलाइन रख दी गई है। तो आईओसी ने कहा है कि ट्वेंट मतलब उनतीस जून 2021 हैज़ सेट, मतलब इतनी तारीख को आपको डेडलाइन रख दी गई है, और ये आपके टोक्यो ओलंपिक्स के लिए। आप सभी को पता होगा कि रिसेंटली जो ओलंपिक्स होने वाले थे वो आपके होने वाले थे 23 जुलाई 2000, मतलब 24 जुलाई 2020 से 9 अगस्त तक, लेकिन अभी ये पोस्टपोन करके कर दिए गए हैं 23 जुलाई 2021। तो ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है आपका, और ये 8 अगस्त तक चलेंगे। ओलंपिक के आ, कितने दिन तक होता है ओलंपिक? ये होता है 16 डेज़ का, आप सभी को पता होगा। और 14 डेज़ इसमें आपका प्लेइंग इवेंट वगैरह चलते हैं, और फर्स्ट डे और लास्ट डे आपका ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी में लग जाता है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखिए। और नेक्स्ट ये कह रहे हैं कि अभी जो तो डेडलाइन कब सेट करी गई है? डेडलाइन सेट करी गई है 5 जुलाई 2021 तक आप सभी को स्पोर्ट्स एंट्रीज सबमिट करनी पड़ेगी। आप सभी को पता होगा, आप सभी खिलाड़ी हैं जो भी देख रहे हैं, तो ये स्टेट लेवल के लिए भी सेम चीज़ मान्य होती है। अगर आप स्टेट मतलब डिस्ट्रिक्ट से स्टेट खेलने जा रहे हैं तो आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट से एंट्री सबमिट करनी होती है। ऐसे ही स्टेट वाइज आपकी नेशनल के लिए एंट्री सबमिट करनी पड़ती है। अब आईओसी के लिए कुछ बात बात जान लें आप। आईओसी का गठन हुआ था 23 जून अट्ठारह सौ चौरानवे, आपके 19 मतलब 1896 में फर्स्ट ओलंपिक हुए थे, इससे दो साल पहले। तो 96 में से दो साल घटा देंगे तो 94, ठीक है। तो सॉरी 84 मतलब नाइन नाइन्टी फोर ठीक है, लेकिन 1894। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना कि 1894 में आपका क्या हुआ था, 23 जून 1894 में आपका है गठन हुआ था आईओसी, जो कि इंटरनेशनल ओलंपिक बॉडी है आपकी। नेक्स्ट, और इसका हेडक्वार्टर है लोसाने, स्विट्जरलैंड। मोस्टली 90% आपकी जितने भी गेम्स फेडरेशंस हैं सबका हेडक्वार्टर आपको स्विट्जरलैंड में मिलेगा, ठीक है। और इसके ऑनरी प्रेसिडेंट है आपके जैक्वेस रोगे और आपके प्रेसिडेंट है थॉमस बैक। और फर्स्ट प्रेसिडेंट आपके कौन से थे? ये मेरी ओलंपिक की वीडियो में मैंने ऑलरेडी डिस्क्राइब कर रखा है, तो उसको एक बार देख लेना। नेक्स्ट हमारा आ रहा है कि जो ऑफिशियल मास्कोट है नाइन नाइनटीन्थ एशियन गेम्स का, आपको पता होगा फर्स्ट टाइम जो एशियन गेम्स कराया है वो आपका इंडिया ने होस्ट कराया था, दिल्ली में हुआ था। और ये आप, आप मेरी वीडियो देख लेना 1951 में कैसे इसके पीछे की पूरी कहानी मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर रखी है कि कैसे कैसे कहाँ कहाँ ओलंपिक मतलब आपके ओलंपिक्स की भी है और कॉमनवेल्थ की भी है, साथ में एशियन गेम्स की भी मेरी वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है। तो इन्होंने अभी 19 एशियन गेम्स आपके होने वाले हैं चाइना में। तो चाइना के हांगझाऊ शहर जो कि चाइना में है, और इन्होंने क्या किया है कि थ्री रोबोट्स, मतलब इनके जो मास्कोट्स, आप सभी को पता होगा मास्कोट्स किसी भी गेम का आ, मतलब अगर कोई गेम ऑर्गेनाइज हो रहा है या फिर वो एशियन गेम्स हो, वर्ल्ड चैंपियनशिप हो या फिर कोई कॉमनवेल्थ गेम हो, तो उसमें एक मास्कोट रखा जाता है जो कोई भी एक आपका एनिमल हो सकता है, वहाँ का कोई भी पक्षी हो सकता है और कुछ भी हो सकता है, वो एक स्टेट से रिलेटेड या फिर एक नेशनल से रिलेटेड वो कुछ भी हो सकता है। तो चाइना ने क्या करा है, तीन रोबोट्स को यहाँ पर मास्कोट बनाया है मास्कोट के रूप में। और ये आपके 2022 के जो ओलंपिक्स होने वाले, मतलब एशियन गेम्स होने वाले हैं, वो आपके ट्रिपल मतलब स्मार्ट ट्रिपल स्मार्ट ट्रिपलेट्स कहलाएंगे आपके। और इन मास्कोट्स का नाम है कोंग कोंग, लेनिन, ठीक है, लेन लेन और आपके चेन चेन। तो इसको थोड़ा सा प्रोनाउंस आप देख लेना एक बार स्पेलिंग, ठीक है। उसके बाद में ये शो करते हैं आपके इंटरनेट पावर, ठीक है, पावरेस ऑफ आपकी जो हांगझाऊ सिटी है उसको। और ये आपकी डिजिटल सेरेमनी होगी। ये आप सभी को पता है पेंडेमिक चल रहा है इस टाइम में, कोविड नाइन्टीन का बहुत ज़्यादा कहर है। और इसी के साथ में मैं बता दूं आपको कि ये आपके सितंबर 10 सितंबर से 25 सितंबर तक आपके, और ये आपके एशियन गेम्स होंगे। और ये थर्ड आपके थर्ड टाइम पे ये आपके एशियन गेम्स, मतलब ये तीसरी बार चाइना करवा रहा है। इससे पहले भी दो बार 1990 में आपके हो चुके हैं और 2010 में भी आपके चाइना में हो चुके हैं। और अभी रिसेंटली 2018 में आपके हुए थे, ये आपको सभी को पता होगा, दो शहरों में हुए थे। ये आप देख लेना, मेरी एशियन गेम्स पे पूरी वीडियो है उसमें। अब हेडक्वार्टर की बात करें तो कुवैत सिटी में इसका आपका हेडक्वार्टर है और इसको फाउंड किया था नवंबर 16 1982 इसमें, ठीक है। इसी के साथ में इसके 45 नेशनल कमेटी मेंबर्स हैं, ठीक है। अब एक न्यूज़ और आ रही है कि विम्बलडन ने फर्स्ट टाइम, मतलब विम्बलडन ने फर्स्ट टाइम कैंसिल करा है अपना विम्बलडन चैंपियनशिप। आप सभी को पता है विम्बलडन चैंपियनशिप होती है आपकी, जो टेनिस की चैंपियनशिप होती है और ग्रास पे खेली जाती है, और ग्रास पे खेली जाने वाली ये अकेली प्रतियोगिता होती है। और आप मुझे बताना चारों कौन सी प्रतियोगिताएं होती हैं और उन चारों के बारे में एक वीडियो मैं सेपरेट लेके आऊँगा। तो वर्ल्ड वार के बाद, वर्ल्ड वार टू में ही आपकी एक बार कैंसिल हुई थी ये, और उसके बाद फर्स्ट टाइम ये कैंसिल हुई है। और ये आपकी 29 जून 2020 को होने वाली थी और ये अभी कैंसिल हो गई है, ठीक है। फर्स्ट टाइम ये आपकी हुई थी 1945 में, वर्ल्ड वार, वर्ल्ड वार के दौरान, ठीक है। और इसमें प्राइज मनी कितना होता है ये मुझे एक बार बताइए। नेक्स्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि 2021 की जो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप है, इन अभी ये आपकी होगी, ठीक है। तो ये यूजेने और ऑर्गेन में आपकी शिफ्ट हो गई है 2022, ठीक है, 2022 में होगी ये, 2021 में एक्चुअली होने वाली थी। और वर्ल्ड एथलेटिक्स का पहले नाम क्या था आपका, इसका शॉर्ट फॉर्म में बोलते थे आई ए ए एफ। तो इसको ऐसे भी आप प्रोनाउंस कर सकते हैं, इंटरनेशनल एमेचर एथलेटिक फेडरेशन या फिर international association of athletic federation. तो अभी इसको चेंज करके वर्ल्ड एथलेटिक्स कर दिया गया है, तो इसको एक बार नोट डाउन कर लेना। तो ये कह रहा है कि new dates are not announced, अभी ये डेट अनाउंस नहीं की गई है, जबकि जो 2021 की डेट थी ये थी आपकी 6 से लेके 15 अगस्त तक 2021 को ये होने वाली थी। और ये अभी जो नई डेट्स आएंगी तो मैं फर्दर आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो ये कह रहे हैं कि जो वर्ल्ड एथलेटिक्स है ये आपकी फॉर्म हुई थी 17 जुलाई 1912 में, और ये फाउंडेड हुई थी आपके स्टॉकहोम स्वीडन हेड हेडक्वार्टर है इसका, और मोनाको और मेंबरशिप है यहाँ पर दो मतलब 214 मेंबर्स हैं आपके फेडरेशन में। प्रेसिडेंट इसके कौन है, सेबेस्टियन कोए। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रख लेना। और ये आपकी आई ए ए एफ कहलाती थी पहले, जो अभी डब्ल्यू ए कहलाएगी। नेक्स्ट है, अभी ये कुछ न्यूज़ ले लेते हैं रिसेंटली, जो आप सभी को पता होगा। अभी दो दिन पहले ही आपके बलबीर सिंह सर, जो आपके बहुत ही फेमस लेजेंड थे हॉकी के, ये डाइड हो गए हैं। और ये बेसिकली 3 टाइम्स ओलंपिक में गोल्ड मेडल जिताने वाले थे। 95 की उम्र में इनका चंडीगढ़ में देहांत हो गया है। तो ये करीबन साढ़े छः बजे मॉर्निंग में स्वर्ग सिधार गए। और नेक्स्ट न्यूज़ है कि आपकी जो ऑन फरवरी 13 2020 में आपकी क्या International Hockey Federation named Indian captain Manpreet Singh, जो मनप्रीत सिंह है उनको क्या दिया गया आपका, जो फर्स्ट इंडियन प्लेयर बने हैं प्लेयर ऑफ द ईयर, ठीक है, ये आपके प्लेयर ऑफ द ईयर बने हैं 2019 के, और ये फर्स्ट इंडियन है जो आपके ये अवार्ड जीता है प्लेयर ऑफ द ईयर 2019। तो ये आपके थे मनप्रीत सिंह। आप बताना मुझे मनप्रीत सिंह कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट है Indian women hockey team player Rani Rampal, जो कि बहुत फेमस प्लेयर हैं और इन्हें क्वीन ऑफ इंडियन हॉकी भी कहा जाता है। इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखना आप, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है। तो क्वीन ऑफ इंडियन हॉकी तो आप डायरेक्ट रानी रामपाल पे लगा देंगे। तो इनके बारे में न्यूज़ आ रही है कि इन्होंने जो world game athlete of the year ये जीता है 2019 का, और ये फर्स्ट हॉकी प्लेयर बन गई है पूरे वर्ल्ड की जो ये अवार्ड जीता है, ठीक है। बाकी प्लेयरों ने जीता है दूसरे गेम के, लेकिन ये फर्स्ट हॉकी प्लेयर बन गई हैं। तो इसी की अगर आपको pdf चाहिए तो मेरे इस चैनल पे आप टेलीग्राम पे जाके मोनू मधुकर सर्च करें, आपको ये pdf मिल जाएगी। और ये वीडियो आपको कैसी लगी, और अगर ऐसी ही आप सीरीज़ चाहते हैं तो आप एक बार बता देना कि ऐसे सर अच्छी लगी है सीरीज़, आपको मैं ये ऐसे प्रोवाइड कराते रहूँगा। और इसी के साथ में आप अपनी प्रिपरेशन बनाए रखें, डेट्स जैसे ही आएंगी मैं आप सभी को अनाउंस कर दूंगा, ठीक है, उसकी कोई टेंशन ना लें और अपनी प्रिपरेशन बरकरार रखें और पढ़ते रहिए और keep learning. So we will meet in another video. Until we meet, stay healthy and stay fit. See you in another video.